हेलो एवरीवन, मैं प्रभात कुमार सेतु Aspirants Live में आप लोगों का स्वागत करता हूं। देखिए, मैंने पहले ही कहा था कि ये जो बुक है ना, black book of English vocabulary, 30 दिनों में इसे खत्म करेंगे हम लोग। खत्म करेंगे तो करेंगे, ये हमने पहले ही कहा था। और आज इस खत्म करने की जो पूरा खत्म करने के लिए जो पूरा वार है ना, इस वार का आज दूसरा एपिसोड है, या आप कहें तो दूसरी क्लास है। लेकिन इस क्लास में खास क्या है? इस क्लास में खास ये है, स्पेशल ये है कि 2021 में जितने भी एग्जामिनेशन हुए, जैसे SSC, CGL, CHSL, MTS और स्टेनो, ये सारे एग्जामिनेशन में जो इडियम्स एंड फ्रेजेस के क्वेश्चन पूछे गए है ना, उन्हीं का कंपाइलेशन है आज की ये क्लास। और वो भी वो इडियम्स जो इस बुक में ऑलरेडी दिए गए थे। तो इसलिए भी ये क्लास जो है वो बहुत खास होती है। आपको ये आइडिया मिलेगा कि इस बुक से जो है वो किस किस तरह की वोकैबुलरी आपके एग्जामिनेशन में पूछी जाती है। अगर ये पता चल गया आपको तो होगा क्या कि ये जो 2023 में एसएससी के जितने भी एग्जामिनेशन फर्दर आने वाले हैं, ये सारे एग्जामिनेशन में आप 100% स्कोर जो है वो कर पाएंगे। तो अब देर ना करते हुए क्या करते हैं, ये देखते हैं कि आज का सबसे पहला क्वेश्चन जो 2021 में भी पूछा गया था और 2023 में पूछा जाएगा, और जो इस किताब black book of English vocabulary से है, वो है कौन सा? तो ये रहा आज का पहला क्वेश्चन जिसमें लिखा गया लायंस शेयर। देखिए, लायन कहने से क्या सेंस आता है? लायन कहने से सेंस आता है कि जैसे कि कोई बड़ी चीज है ना, और शेयर का मतलब क्या होता है? शेयर का मीनिंग होता है हिस्सा। यानी कहीं ना कहीं लायन शेयर कहने से यह पता चलता है कि आप किसी चीज के एक बड़े हिस्से के बारे में क्या कर रहे हैं, बात करते हैं। बचपन की वो बातें याद करो, बिस्किट का पैकेट लाते थे तो आप हमेशा इस ताक में रहते थे कि आप एक लायंस शेयर ले ले, यानी उस बिस्किट के पैकेट का एक बड़ा हिस्सा जो है वो ले ले, है ना। और इसी के लिए आप इडियम यूज करते हैं लायंस शेयर। तो कोई पूछे कि इसका आंसर क्या होगा, तो आप कहेंगे कि the greatest and most desirable portion of something. किसी चीज का सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे डिजायरेबल पोर्शन जो होता है उसी को आप कहते हैं लायंस शेयर, यानी इसका आंसर निकल के आएगा सी। ओके, चलिए उसके बाद जो सेकंड ईडियम जो आपके एसएससी सीजीएल के एग्जाम में पूछा गया था और वो भी ब्लैक बुक से, वो हमारा था a live wire. A live wire. देखिए लाइव वायर क्या होता है? ये एक तार है, एक ऐसी तार, एक ऐसा केबल है, एक ऐसा वायर है जिसमें कि करंट दौड़ रहा है, है ना। करंट बोले तो क्या? एनर्जी, पैशन, जुनून, है ना, ये सब दौड़ रहा है। तो अगर कोई पर्सन है जो एक लाइव वायर है, इसका मतलब कि वो पर्सन वो है जिसमें फुल ऑफ एनर्जी है, एकदम किसी भी काम को करने को लेकर हमेशा एकदम एग्रेसिव होता है। तो ऐसे पर्सन को बोलते हैं अ लाइव वायर।
तो अगर आप SSC CGL का एग्जाम दे रहे हैं तो आपको भी होना होगा क्या, एक लाइव वायर होना होगा, हमेशा एनर्जेटिक, एनर्जेटिक फॉर्म में रहना होगा, एनर्जी के साथ काम करनी होगी, पूरे पैशन के साथ काम करना होगा, और तब आप जो है वो SSC CGL क्रैक करेंगे, इंस्पेक्टर बनेंगे, है ना। तो अगर देखें तो इन चारों में से इसका आंसर कौन होगा? तो an influential and powerful person, ना ना ना, अच्छा a very active and energetic person, ये हमारा आंसर होगा। जो पर्सन एक्टिव भी हो और एनर्जेटिक भी हो, उसी को कहते हैं ये लाइव वायर है, है ना। इसके बाद अगर हम लोग देखें तो जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है वो है sit on the fence. Sit on the fence. अब इसका मतलब क्या हो सकता है? देखिए, एक दिया हमारा क्रिएट कॉन्फ्लिक्ट्स, एक दिया protect something, third option avoid making a decision और पोक फन एट पीपल। लेकिन जो इंसान फेंस पे बैठा होता है वो आदमी वो इंसान होता है जो किसी चीज के बारे में डिसीजन नहीं ले पा रहा है ना। मतलब एकदम ऐसे छोर पे बैठे हैं और आप ये तय नहीं कर पाते कि एग्जैक्टली करें तो क्या करें, है ना। तो उसी को बोलते हैं हम लोग अवॉइड मेकिंग अ डिसीजन, यानी कि वो यूजुअली अवॉइड कर रहा है किसी डिसीजन को बनाने में, है ना, क्योंकि उसे वो तय नहीं कर पा रहा कि एग्जैक्टली वो करे क्या, ऐसे हालात में वो है, ठीक है। तो अगर कोई मेकिंग अ डिसीजन को अवॉइड करता है, अगर वो डिसीजन नहीं ले रहा है, तो आप इसी के लिए यूज करते हैं सिट ऑन द फेंस का। रिमेंबर रखिए, ये ईडियम एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछता है, और अगर देखेंगे तो SSC CGL 2021 में आफ्टरनून शिफ्ट में ये ऑलरेडी पूछ चुका है 18/8 को, है ना। फिर इसके बाद अगर देखें तो नेक्स्ट जो हमारा ईडियम है वो है फेयर एंड स्क्वायर। एक तो कि ये फेयर है और दूसरा ये स्क्वायर भी है। तो फेयर एंड स्क्वायर का मतलब क्या होता है? देखिए, फेयर का मतलब तो समझ में आता है, फेयर का मतलब गोरे से नहीं है, फेयर का मतलब ऑनेस्ट, ईमानदार से होता है, और एकदम स्क्वायर है मतलब एकदम स्ट्रेट है, जरा सा दाएँ बाएँ जो है वो होता नहीं है। तो देखिए, पहला दिया by and means available, according to the rules, beautiful in appearance और काम एंड क्वाइट। तो फेयर एंड स्क्वायर वो होता है जो नियम के अनुसार चलता है, एकदम स्ट्रेट चलता है, तो उसी को बोलते हैं हम लोग अकॉर्डिंग टू द रूल्स। और इसके लिए अगर ऐसे आदमी के लिए अगर, अगर आपको कोई ईडियम लेना हो तो आप क्या लेंगे? फेयर एंड स्क्वायर, यानी आंसर निकल के कौन आएगा? बी। मैं नॉनवेज नहीं खाता तो नहीं खाऊँगा, मंगलवार को अगर नॉनवेज नहीं खाता तो नहीं खाऊँगा। तो ऐसे इंसान को हम लोग बोलते हैं एकदम फेयर एंड स्क्वायर है वो, है ना। चलिए, उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट ईडियम है वो है कौन सा? अ बैड एग। देखिए, गंदा अंडा, है ना। अब गंदा अंडा कहने का मतलब क्या हुआ? बैड एग कहने का मतलब क्या? बुरा एग कहने का मतलब क्या? तो someone who is dishonest and unreliable. देखिए, आपके, आपकी दोस्ती यारी में, आपके सर्किल में, आपके आसपास में कुछ बैड एग्स होते हैं। बैड एग्स होते हैं मतलब कि उनके ऊपर तुम रहते तो हो लेकिन भरोसा नहीं कर सकते, बिलीव नहीं कर सकते आप उनके ऊपर। हमेशा इसी खुराफात में रहते हैं कि कैसे इसका मैं कुछ लॉस कर दूं, कैसे मैं इसकी कुछ हानि कर दूं, है ना। तो ऐसे लोगों को कहते हैं हम लोग अ बैड एग्स, है ना। एक तरीके से देखा जाए तो मुंह में राम बगल में छुरी वाले जो लोग होते हैं, ऐसे लोगों को भी कहते हैं अ बैड एग। समटाइम्स कुछ लोग होते हैं हमारी सोसाइटी में जिनको बैड एग्स कहा जा सकता है, है ना। तो इसका आंसर निकल के कौन आएगा? वो इंसान जो कि डिसऑनेस्ट है और अनरिलायबल है, मतलब भरोसेमंद नहीं है, है ना। चलिए ओके, उसके बाद देखें तो 26 नंबर में लिखा टाइड ओवर, है ना, जो ईडियम है हमारा वो है टाइड ओवर, ठीक है। अब मुझे बताइए इसका मीनिंग क्या हो सकता है। तो एक लिखा complete a voyage successfully, give temporary help usually financial. ये जो आप ऑप्शन देख रहे हैं ये इसका आंसर होगा। दरअसल टाइड ओवर करने का मतलब होता है कि किसी को टेम्पररी हेल्प देना, है ना। चलिए अभी आपको अगर कुछ पैसे की जरूरत है तो ले लीजिए, है ना। होता है ना कि सुनो ना मेरा रिचार्ज करा दो ना, तो ठीक है चलो रिचार्ज करा दिया, लेकिन ये मत समझना कि हमेशा करा दूंगा। तो ऐसी हेल्प अगर आप देते हैं तो आप टाइड समवन ओवर कर रहे हैं, यानी कि आप किसी की मदद कर रहे हैं। और याद रखिएगा कि ये जो मदद है ये कहीं ना कहीं कनेक्ट करते हैं फाइनेंशियल हेल्प को, यानी पैसे की मैटेरियलिस्टिक हेल्प को इंडिकेट करती है। तो पैसे से अगर आप किसी की टेम्पररी हेल्प कर देते हैं कि लो बउआ खा लेना कुछ, तो इसी को हम लोग बोलते हैं टाइड समवन ओवर। रिमेंबर रखना, यानी कि आंसर निकल के बी आएगा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग to pay lip service. Lip service देना, कुछ ऑकवर्ड मीनिंग मत समझना और ना ही कुछ बैड मीनिंग समझना, ठीक है। ये पे लिप सर्विस का मतलब क्या होता है ये समझना थोड़ा ध्यान से। लिप सर्विस देने का मतलब क्या आस्क फॉर परमिशन से है, परमिशन मांगने से है, गलत, wrong answer. Second, to be insincere, जो आदमी लिप सर्विस देता है वो थोड़ा इनसिंसियर होता है, मतलब बातूनी लोग, बात का बहुत है काम का कुछ नहीं है, है ना। तो ऐसे लोगों को, ऐसे इनसिंसियर लोगों को हम लोग कहते हैं कि वो क्या कर रहा है, अगर वो इनसिंसियरिटी शो कर रहा है इसका मतलब वो लिप सर्विस पे कर रहा है, ठीक है। तो आप हमेशा याद रखिए कि जब भी don't provide a lip service if you want to crack the SSC CGL exam, यानी अगर तुम SSC CGL के एग्जाम को क्रैक करना चाहते हो तो लिप सर्विस मत दो, मतलब क्या, इनसिंसियर मत बनो, सीधी सी तो बात है भैया। चलिए इसके बाद अगर देखें तो जो नेक्स्ट हमारा ईडियम है वो है to get the ball rolling, मतलब जो बॉल है ना उसको रोल करने दो, पास होने दो। मतलब क्या, ऐसा लग रहा है जैसे कि कोई काम हो रहा है और उसे होने दो, चलता रहने दो, उसे बॉल को रोल करते रहने दो। तो इसके लिए आप यूज करते हैं एक ईडियम जिसे हम लोग कहते हैं गेट द बॉल रोलिंग, और इसका जो मीनिंग होता है वो होता है टू मैच एन ओपोनेंट, एक ओपोनेंट को मैच करना, गलत जवाब। To keep working until late, यानी देर रात तक, देर समय तक काम करना, गलत। To play a ball game well, अरे यार क्या समझे हो, ये तो हो ही नहीं सकता। और टू बिगिन अ प्रोसेस, किसी प्रोसेस को शुरू कर देना। तो अगर बॉल को रोल करते रहने देना इसका मतलब कि किसी प्रोसेस को क्या कर देना, कंटिन्यू कर देना या उसे स्टार्ट कर देना, उसे बिगिन कर देना, यानी आंसर निकल के कौन आएगा, डी आएगा। ओके, और यहां पे अगर कंटिन्यू होता तो ये और ज्यादा सुटेबल होता, अगर कंटिन्यू होता तो और ज्यादा सुटेबल होता। तो हो सकता है कि आपके एग्जाम में बिगिन ना देके कंटिन्यू दे, वो भी आंसर होगा हमारा, है ना। चलिए इसके बाद अगर हम लोग देखें तो जो नेक्स्ट इडियम है हमारा वो है through thick and thin. Through thick and thin, अच्छा और बुरा वक्त, हर वक्त मैं तुम्हारे साथ रहूंगा, मैं, ये मैं वादा करता हूं, है ना। ये अलग बात है कि आगे चलकर लड़ाई हो जाती है, लेकिन हां एक बात तो मैं कहूंगा कि आपके साथ जरूर कुछ ऐसे आपके ग्रुप में दोस्त होंगे जो थिक एंड थीन आपके साथ हमेशा रहते होंगे, यानी विद ईगो एंड प्राइड, नाजीना, ऑल कंडीशन, अंडर ऑल कंडीशन, हर तरह की कंडीशन में, परिस्थितियों में, सर्कमस्टांसेस में जो दोस्त आपके साथ रहता है उसी को कहते हैं आप थ्रू थिक एंड थीन मेरे साथ रहा है वो। तो ऐसे दोस्तों को सलाम करिए, है ना। अच्छा चलिए, तो ये बहुत तो इंपॉर्टेंट इडियम है। और थिक एंड थीन अगर जैसे ही कहा जाए, जैसे होता है ना कीथ एंड कीन, होता है ना कीथ एंड कीन, तो कीथ एंड कीन का मतलब क्या होता है, फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स। उसी तरीके से थिक एंड थीन कहने का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है ऐसा जो सुख और दुख दोनों में साथ रहता हो, अपना वादा निभाता हो, जन्म जन्म का वादा निभाता हो, है ना। बुरा वक्त है तो साथ रहेगा, अच्छा वक्त है तो लूट लेगा, है ना। चलिए आगे आइए, देखिए थर्टी नंबर लिखा ऑन द हॉरिजॉन, है ना, जो चीजें हॉरिजॉन में है, क्षितिज में है, ऐसे मंडरा रही है, मंडरा रही है, यही तो इसका सबसे बड़ा क्लू है। तो अगर पूछा गया कि ऑन the horizon का मतलब क्या होगा, तो आप कहोगे the successful beginning of a business venture. गलत, बिजनेस से कोई लेना देना इसका नहीं है। आप plan for the distant future, है ना, एक ऐसा प्लान जो भविष्य के बिजनेस के लिए है, क्या गलत है ये भी। An event that is likely to end soon, यानी एक ऐसा इवेंट जो अभी तुरंत एंड होने वाला है, जिसका अंत होने वाला है, ये भी गलत। और an event that is likely to happen soon, एक ऐसा इवेंट जो क्षितिज में है, यानी कि अभी जल्द जो है वो होने वाला है, वही तो मंडराएगा ना इधर उधर। तो ये जो आप इडियम देख रहे हैं ऑन the horizon, इसका मतलब होगा an event that is likely to happen soon, यानी कि आंसर निकल के आएगा डी। क्लियर? ओके, चलिए इसके बाद अगर देखें तो जो हमारा नेक्स्ट इडियम है वो है ऑन क्लाउड नाइन, नौवे आसमान पे है, नौवे बादल पे है, है ना। इसका मतलब क्या, वो कहते हैं ना बहुत ज्यादा एक्सट्रीमली हैप्पी होना, बहुत खुश होना, है ना। सोचो जरा, सोचो कि आप जो है वो किसी को प्रपोज करने गए, है ना, लेकिन इससे पहले कि आप प्रपोज करते उसी ने आपको कॉल कर दिया और बोला सुनो कैसन हो, है ना। तो आप, आप तो बस अब आप क्या हो जाओगे, आ, आप पहुंचोगे ऑन क्लाउड नाइन पे, यानी आप बहुत ज्यादा खुश हो जाओगे। याद रखना इसका मतलब एक्सट्रीमली सैड से नहीं हो सकता, फ्रिक्वेंटली फ्लाइंग बाय एयर भी नहीं, फ्लाइंग विद अ पैराशूट भी नहीं, और एक्सट्रीमली हैप्पी इसका आंसर, यानी आंसर निकल के आएगा ए।
ओके, चलिए उसके बाद अगर देखें 32, ये लिखा draw the line at something, है ना, एक रेखा खींचना। ये कहते हैं ना कि मेरी अपनी एक लिमिट है, मैं इस लिमिट को क्रॉस नहीं कर सकता, क्रॉस नहीं कर सकता मैं इस लिमिट को, ये मेरा दायरा है, घर की दहलीज के बाहर तुम कदम नहीं रख सकते, है ना। तो ऐसी बातें होती है, लोगों ने अपने अपने दायरे सेट कर लिए। देखा है ना, ये जो मैंने बात कही थी कि मंगलवार को ये नहीं खाऊंगा, बुधवार को ये खाऊंगा, बृहस्पतिवार को ये नहीं खाऊंगा, तो हर इंसान ने अपना अपना एक लिमिट सेट करके रखा हुआ है। वो कितना एथिकल है और कितना अनएथिकल है ये कोई नहीं जानता, है ना। लेकिन ये जरूर बात है कि हर इंसान ने अपना एक क्या बनाया है, लिमिट बनाया हुआ है, अपनी एक सीमा बनाई हुई है कुछ करने की, कुछ बोलने की, है ना। तो उसी तरीके से ये जो है ड्रॉ द लाइन, इसका भी मतलब होता है एग्रीइंग टू एन आइडिया नहीं, accept something up to a particular point, यानी किसी खास पॉइंट तक ही वो किसी बात को एक्सेप्ट कर सकता है, उस लिमिट के आगे जाके, उस पॉइंट के आगे जाके वो इस बात को एक्सेप्ट नहीं कर सकता। तो इसी का आंसर होगा हमारा कौन, ड्रॉ द लाइन, है ना। चलिए उसके बाद अगर देखें तो नेक्स्ट जो हमारा ईडियम है a fish out of water. मतलब मैं क्या बताऊं, देखिए अब ये ईडियम आपके एग्जाम में पूछ दिया, मतलब कि आपके लिए एक गिफ्ट दे दिया उसने, ये लीजिए भैया गिफ्ट, एंजॉय कीजिए, ठीक है। तो ये देख रहा फिश आउट ऑफ वाटर, जल बिन मछली। सोचो मछली को जल के बिना कैसा महसूस होगा, अनकंफर्टेबल फील होगा, है ना, और कुछ देर के बाद खत्म भी हो जाएगी वो बेचारी। तो ये तो मैं क्या कहूं, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं आप इस ईडियम को, कोई बड़ी बात इसमें तो है नहीं, और ये पूछा तो आपको गिफ्ट ही तो देगा ना। चलिए, तो feel as if you are unable to breathe, अच्छा feel like going to an unfamiliar and new place, feel uncomfortable in any kind of place, और feel uncomfortable in unfamiliar surrounding. देखिए अनफैमिलियर सराउंडिंग हो सकता है, अनकंफर्टेबल तो फील करेगा ही, कंफर्टेबल फील करने की बात हो ही नहीं सकती, ठीक है। अनफैमिलियर एट न्यू प्लेस, ऐसा उसे लग रहा है कि जैसे वो अनफैमिलियर प्लेस पे जा रहा है, केवल जा रहा है ऐसा नहीं बल्कि उससे अनकंफर्टेबल भी फील हो रहा है, मतलब ये भी ऑप्शन आंसर नहीं होगा। और feel as if you are unable to breathe, ठीक है, ऐसा महसूस कर रहे हो जैसे कि तुम सांस नहीं ले पा रहे, ठीक है। देखिए ये इसने क्या किया ना, इसने सीधे सीधे वो बात कह दी जो a fish out of water का इसको लगता है। लेकिन आप सोचिए कि मछली की बात यहां नहीं हो रही है। अगर आप ये महसूस करते हैं कि आप फिश, एक ऐसे फिश हो जो आउट ऑफ वाटर है, इसका मतलब है कि आप तो नहीं मरोगे ना, आप रियल में तो फिश हो नहीं, बस आपको यह कहने की कोशिश की जा रही है कि आप एक ऐसी सिचुएशन में हो जो कि आपको अनकंफर्टेबल कर रहा है, आपके लिए वो वातावरण सुटेबल नहीं है। तो इसलिए डेड होने की बात ही गलत है, ब्रीद की बात ही गलत है, सांस लेने की बात ही गलत है, आपको फील हो रहा है अनकंफर्टेबल, यानी आंसर निकल के आएगा डी। तो आप अगर किसी अननोन एनवायरमेंट में देखते हैं ना, कभी-कभी आप ऐसे दोस्तों के ग्रुप में चले जाते हो, दूसरे के अपने किसी दोस्त के ग्रुप में चले गए आप, और वहां पे आपके दोस्त को छोड़ के कोई और आपको जानता नहीं, सब लोग हंस रहे हैं और आप महसूस कर रहे हो कि मैं क्या ही बोलूं। अगर आप इंट्रोवर्ट हो तो ऐसा आपको महसूस होगा। तो इसका आंसर निकल के आएगा डी। फिर अगर देखें जो नेक्स्ट ईडियम है हमारा 34, to be light years away.
जो आपसे प्रका, कई प्रकाश वर्ष दूर है, यानी कि वो आपके रीच से, ह्यूमन के रीच से बहुत ज्यादा क्या है, दूर है। तो an extremely long time from now in the past और फ्यूचर, टाइम से इसका कोई लेना देना नहीं है। To be distant from human beings to reach, यानी ह्यूमन बीइंग के लिए वहां तक पहुंच बनाना बहुत मुश्किल है, यही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। ओके, चलिए उसके बाद 35, अ स्क्वायर डील। क्या लिखा गया? A square deal. A square deal का मतलब क्या होता है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है जानना। A fair agreement, an unfair agreement, a nice decoration, a dishonest transaction. सबसे पहले तो ट्रांजैक्शन की इसमें बात ही नहीं है, डील की बात है। दूसरा डेकोरेशन की बात नहीं है, ये सारे मिलके जो है वो बना रहे हैं। Fill in the blank, an unfair agreement और अ फेयर अग्रीमेंट। तो स्क्वायर डील है, मतलब जितना सोचा उससे ज्यादा मिला, तो ज्यादा मिला तो अनफेयर नहीं बल्कि क्या होगा वो फेयर। स्क्वायर का मतलब डबल, तो जो डील सोचा था, सोचा था 5 करोड़ में बिकेगा, बिक गया कितने में, 10 करोड़ में, तो ये हुआ स्क्वायर डील। या 5 करोड़ मिलने चाहिए थे ऐसा मुझे लग रहा था, मिले कितने, 5.5 करोड़, तो ये हुआ स्क्वायर डील। सीधे स्क्वायर नहीं, मतलब जो आपने सोचा था उससे बेहतर मिल रहा है आपको, ठीक है। तो आंसर निकल के आएगा हमारा ए। फिर अगर देखें 36 नंबर ईडियम लिखा है ऑन एज। क्या है ये? ऑन एज है। ऑन एज एक इंपॉर्टेंट ईडियम है। जब भी आप डिस्क्रिप्टिव राइटिंग करते हैं ना, या फिर अगर आप, अगर आप जो है वो कोई एसे, सॉरी, अगर आप एक कॉम्प्रिहेंशन देख रहे हो, एक क्लोज टेस्ट अगर आप बना रहे हैं, तो वहां पे ये फ्रेज और ये ईडियम बहुत ज्यादा यूज में आता है। ऑन एज का मतलब क्या होता है? Keeping things safely, doing exercise regularly, nervous and unable to relax. ये एकदम मुहाने पे, किनारे पे बैठे हो, सोचो कि अगर आप जो है वो किसी ओवरब्रिज पे चले जाए, पुल पे, गंगा के ऊपर जो पुल बना हुआ है उस पे चले जाए, और आप वहां एकदम लास्ट पोजीशन पे खड़े होके अगर आप नीचे देखोगे तो आप क्या हो जाओगे, नर्वस हो जाओगे और आप रिलैक्स्ड नहीं रह पाएंगे। तो ऑन एज का, एज का मतलब किनारा, अगर आप होते हैं तो आप नर्वस और अनेबल टू रिलैक्स होते हैं, यानी आंसर निकल के कौन आएगा, सी। ऐसी कोशिश भी मत करना, कुछ लोग ट्रेन से लटक के ऐसे वीडियो आजकल बनाने का ट्रेंड चल पड़ा है, बेटा ऐसे लटकोगे ना, लटके रह जाओगे हमेशा के लिए। आत्मा और शरीर का मिलन जो हो रखा है एक लंबे टाइम से, उसका मिलन जो है वो बिछड़न में बदल जाएगा, आत्मा ऊपर निकल लेगी, शरीर नीचे रह जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर देखें 37 number, gift of the gab, ये सबके पास नहीं होता, सबके पास नहीं होता। गिफ्ट ऑफ द गैब का मतलब होता है वो पर्सन जिसमें गैब करने का गिफ्ट मिला है, मतलब जिसको बोलने की कला आती है, स्पीकिंग की कला आती है, वो पर्सन एक अट्रैक्टिव और इन्फ्लुएंसिव स्पीकर है। जैसे कि मान लीजिए नरेंद्र मोदी की बात कीजिए, भाइयों बहनों, देखिए आवाज में कितना उतार चढ़ाव है, मतलब इंसान ने आवाज को ऊपर उठाया और धीरे धीरे करके आपके दिल में उतर गए, तभी तो देश के प्रधानमंत्री है।
जनता पसंद कर रही है उनको, वोट्स उनको मिल रहे हैं। खैर जो भी हो, अपनी अपनी ओपिनियन हो सकती है, लेकिन मेरे, मुझमें, मुझे उनमें एक क्वालिटी तो नजर आती है, और वो एक क्वालिटी है कि वो बेहतर बोलते हैं। ये क्वालिटी मुझे नजर आती है। बाकी चीजों के ऊपर तो डिस्कशन अलग बात है, है ना। तो अच्छा बोलने की जो कला होती है ना, उसी को बोलते हैं बेटा gift of the gab, right. तो लव्स टू गिव गिफ्ट्स, बट ये नहीं होगा। राइट्स वेरी वेल, ये भी नहीं होगा। Use to grabbing others gift, मतलब दूसरे का गिफ्ट ऐसा चुरा लेना ना, ये भी नहीं। टॉक्स वेल एंड परसुएसिवली, यानी परसुएसिव का मीनिंग क्या होता है? कन्विंसिंग। याद रखिए इसका मतलब होता है कन्विंसिंग, यानी ऐसा बोलनहार जो किसी को भी कर ले कन्विंस। दो मिनट आपके साथ बैठ जाना ऐसे, और फिर आपसे ऐसे बोले वो, तो फिर आप बताइए कि आप आखिर आज शाम में क्या कर रहे हैं? तो कुछ नहीं कर रहा है, करेंगे क्या? तो क्या हम लोग कहीं कॉफी पीने चले क्या? थोड़ा सा तो कौन जाएगा ना कॉफी पीने रे, मुंह देखा है, है ना। तो इस तरह की जो बातें होती है बेसिकली। लेकिन आप सोचो जरा कि जो पर्सन आपके सामने दो मिनट तक बैठ के और आपको स्पेल बाउंड कर ले, स्पेल बाउंड कर ले मतलब आपको मंत्र मुग्ध कर ले, तो ऐसा ही पर्सन कहलाता है कि उसके पास गिफ्ट ऑफ the गैब है, है ना। ओके चलिए उसके बाद देखिए 38 नंबर, फील एट सी। अगर आप एट सी फील कर रहे हैं, इसका मतलब है कि आप जो है वो कंफ्यूजन में है, आप तय नहीं कर पा रहे कि करे तो क्या करें, है ना। यानी feel uncomfortable while travelling by water, water से कोई लेना देना नहीं है, ये ऑप्शन रॉन्ग हुआ। फील एंग्री गलत, फील सी सिक गलत, फील लॉस्ट एंड कंफ्यूज्ड, यही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। तो जब आप एट सी होते हैं, दरअसल मेन जो इडियम है वो है एट सी, तो एट सी का मतलब होता है फील कंफ्यूज्ड, ठीक है। ओके, इसके बाद 39, 39 में क्या लिखा, ट्विडलिंग वंस थम्स, ठीक है। क्या मीनिंग होता है इसका, ट्विडलिंग वंस थम्स, यानी किसी के थम्स के नीचे क्या करना, ट्विडल करते रहना, है ना। ऐसा तब होता है जब आप बहुत ज्यादा बोर हो जाते हैं। दरअसल ट्विडल करने से मतलब है क्या कि कोई अननेसेसरी काम में व्यस्त होना, अनइंटरेस्टिंग काम में क्या होना, व्यस्त होना। तो ट्विडलिंग वंस थम्स कहने का मतलब हुआ कि आप बोर महसूस कर रहे हो, क्या कर क्या रहे हैं। अगर ऐसी वाली फीलिंग आती है तो आप बोलते हैं ट्विडलिंग वंस थम्स, यानी आंसर निकल के बी आएगा। और आज का अंतिम क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, यह भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। लिखा इसमें क्या, आउट ऑफ द ब्लू। ये इडियम काफी पॉपुलर है और बहुत लोग यूज भी करते हैं इसको, आम बोलचाल की भाषा में भी ये यूज में आता है। अगर when at the time of speaking English, तो आप ये बहुत यूज करते हैं आउट ऑफ द ब्लू, ठीक है। आउट ऑफ द ब्लू का मतलब क्या होता है? आउट ऑफ द ब्लू का मतलब होता है कि जब कोई चीज अचानक से आपके सामने जो है वो आ जाती है, तो आप इसी को कहते हैं आउट ऑफ द ब्लू। अचानक से किसी दोस्त से मुलाकात हो जाना, एनकाउंटर कर लेना दोस्त का, है ना। या फिर आप, आप जो है वो आप कहीं पे बैठ के बियर बार में आप जो वो बियर पी रहे थे, आप पीछे मुड़ के ऐसा देखे तो पप्पा है, हो गया काम खत्म, टाटा बाय बाय। इसका मतलब यह है कि आप जो है वो कोई चीज आपके सामने अचानक से आती है तो beat someone black and blue नहीं होगा, लव्स टू वियर नहीं होगा, कंप्लीटली ऑनेस्टली नहीं होगा, कंप्लीटली अनएक्सपेक्टेडली यानी जिसकी आपको उम्मीद नहीं थी, यानी आंसर निकल के कौन आएगा, डी आएगा। अब सुनो मेरी बात, अगर आपको आज की क्लास अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करिएगा, इस क्लास को लाइक कीजिएगा, आप इस चैनल को काइंडली सब्सक्राइब कर दीजिएगा, है ना, और आप इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं, है ना, अगर आपका प्रेम मुझसे बन पड़ा हो तो, है ना। अच्छा, मैंने कहा है जैसा वैसा हम लोग करेंगे और हर दिन नंबर ऑफ क्वेश्चन बढ़ेंगे और साथ ही साथ उनको याद करने का तरीका भी और बेहतर होता जाएगा। एक से एक चीज आएगी। जब हम लोग वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में उतरेंगे ना, तो फिर आप देखना कि कैसे चेन सिस्टम के थ्रू हम लोग सारे ब्लैक बुक के वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन को रिमेंबर करते चले जाएंगे। तो एक के बाद एक हर दिन एक नई क्लास आएगी और वो नई क्लास जो है वो पिछली क्लासेस से और ज्यादा इंटेंसिव होने वाली है। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि 30 दिनों तक लगातार इस बुक को हम लोग, ये जो ब्लैक बुक थी ना, उसको हम लोग क्या करेंगे, फिनिश करेंगे। तो एक बार मैं फिर से कह रहा हूं, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं प्रभात कुमार सेतु Aspirants Live पे फिर से आपसे मिलूंगा अगली क्लास में कल। Thank you so much.